तो कहानी की शुरुआत होती है दो बेस्ट फ्रेंड लड़कियों को दिखाते हुए, जिनका नाम लिली और गैरी होता है, जो कि एक बीच पर आई होती है। अब घर जाते टाइम गैरी एक आइसक्रीम वाले का पोस्टर ही गिरा देती है। तब यहाँ पर हमें पता चलता है कि आइसक्रीम वाले का नाम डेविड होता है, जिसके बाद गैरी इसी आइसक्रीम वाले से खुद के लिए आइसक्रीम खरीदती है। लेकिन अभी तक गैरी ने उससे सॉरी नहीं बोला था। अब घर जाते वक्त डेविड लिली के पीछे से फ़ोटो क्लिक कर लेता है। अब घर में जब लिली की मॉम उसके डैड को बुलाने के लिए कहती है, तब यहाँ पर लिली देखती है कि उसके डैड एक पेशेंट के साथ रोमांस कर रहे होते हैं। अब ऐसा देखने के बाद लिली काफ़ी परेशान हो जाती है और वो ये बात अपनी मोम से नहीं बताती। अब अगली सुबह हम डेविड को फिर से देखते हैं, जो कि अपने काम से कहीं जा रहा होता है। तभी उसे रास्ते में लिली दिखाई देती है, जो कि अपनी जॉब पर जा रही होती है। यहाँ हम जान पाते हैं कि लिली एक बोट पर गाइड का काम करती थी। अब जब घर जा रही होती लिली, तब वो देखती है कि वहाँ की सारी दीवारों पर उसका ही पोस्टर लगा होता है, जिस पर लिखा है कि वेयर do you live जिसके बाद लिली गैरी से एक रेस्टोरेंट में मिलती है। तब गैरी बताती है कि डेविड इसी रेस्टोरेंट में काम करता है और मैं उसे काफ़ी लाइक करने लगी हूँ। अब अगली सीन में हम देखते हैं कि लिली की मॉम ने लिली के डैड को घर से निकाल दिया है, क्योंकि उनको भी उनके अफेयर के बारे में पता चल जाता है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि लिली जब बीच पर जाती है, तब डेविड यहाँ पर आ जाता है और वो लिली को अपने साथ में चलने के लिए कहने लगता है। लेकिन लिली उसके साथ जाने से मना कर देती है, जिसके बाद डेविड गुस्सा होकर वहाँ से जाने लगता है। लेकिन उसके जाते जाते लिली पीछे से अपने घर का एड्रेस उसे बता देती है, जिसके बाद लिली अपने घर पर आने के बाद अपनी मॉम से कहती है कि आपको डैड को घर से नहीं निकालना चाहिए था। आजकल ये सब कुछ आम बात हो चुकी है, लेकिन उसकी मॉम उसको डांट कर उसके रूम में भेज देती है। अब हम देखते हैं कि लिली जाकर घर के बाहर बैठी होती तभी वहाँ पर डेविड भी आ जाता है और लिली को अपने साथ अपने घर पर लेकर जाता है। यहाँ पहुँचने के बाद ये दोनों एक दूसरे के बारे में काफ़ी बातें करते हैं, जिसके बाद डेविड यहाँ पर लिली को किस भी कर लेता है। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि गैरी और लिली एक दूसरे के साथ बैठकर बात कर रहे होते हैं, जहाँ पर गैरी लिली को अपने दिल की बात बताने लगती है और तभी वहाँ पर डेविड आ जाता है, जिसको गैरी ने ही बुलाया होता है। तब यहाँ पर गैरी डेविड के लिए एक गाना गाती है। तब डेविड ये सॉन्ग लिली का हाथ पकड़कर सुनने लगता है। अब हम देखते हैं कि एक रात जब लिली अपने घर के बाहर होती है, तभी डेविड वहाँ पर आ जाता है, जिसके बाद लिली डेविड को अपने रूम में लेकर जाती है और यहाँ पर वो दोनों अच्छा रोमांस करते हैं। अब अगले दिन लिली जब अपने जॉब पर जा रही होती है, तभी रास्ते में उसको उसके डैड मिलते हैं, जो कि उसको लंच पर ले जाना चाहते थे, लेकिन लिली उनके साथ जाने से मना कर देती है। अब अगली सीन में हम देखते हैं कि गैरी के घर पर एक पार्टी होती है, जहाँ पर गैरी लिली को बता रही होती है, उसने डेविड को भी इन्वाइट किया है, लेकिन उसने आने से मना कर दिया। अब अगली सीन में हम देखते हैं कि डेविड लिली के घर पर आता है और उसको अपने साथ घुमाने के लिए लेकर चला जाता है। और अब इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत इंजॉय करते हैं और तभी लिली को उसकी मॉम का फ़ोन आने लगता है। तब वो बताती है कि गैरी की डैड की डेथ हो गई है और इतना सुनते ही लिली गैरी के घर पर जाती है। तब यहाँ पर गैरी लिली को पकड़कर रोने लगती है, जिसके बाद लिली अपने घर पर जाती है, जिसके बाद वो अपने मॉम से कहने लगती है कि आपको भी डैड को घर पर बुला लेना चाहिए और इतना ही कहकर वो अपने रूम में जाने लगती है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि लिली अपने डैड के पास जाती है और उनसे घर आने की रिक्वेस्ट करती है, लेकिन यहाँ पर उसके डैड घर आने से मना कर देते हैं, जिसके बाद गैरी लिली से मिलने के लिए जाती है, जहाँ पर गैरी बहुत परेशान होती है। लेकिन यहाँ पर वो लिली से बताती है कि वो अभी भी डेविड के बारे में ही सोचती है।
अब हम देखते हैं कि रात में लिली जब अपने घर पर होती है तो उसकी बहन आकर उसे बताती है कि बाहर कोई डेविड नाम का लड़का उसको बुला रहा है। तब यहाँ पर लिली अपनी बहन से कहती है कि उस लड़के से जाकर कह दो कि लिली घर में नहीं है। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि लिली ऐसा गैरी के लिए कर रही होती है, क्योंकि वो गैरी की बेस्ट फ्रेंड होती है और दूसरी तरफ़ गैरी भी डेविड से ही प्यार करती थी। यहाँ पर हम जान पाते हैं कि लिली अब गैरी के लिए डेविड को छोड़ना चाहती थी, जिसके बाद डेविड लिली को फ़ोन करता है, लेकिन लिली उसका फ़ोन नहीं उठाती। अब अगली सुबह हम देखते हैं कि डेविड लिली से रास्ते में मिलता है, जिसके बाद वो उसे सवाल करता है कि तुम कल से कहाँ और मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रही। तब लिली कहती है कि मैं कल रात को गैरी के साथ में थी। तब यहाँ पर डेविड लिली से कहता है कि काम के बाद मेरे साथ टाइम स्पेंड करोगी, लेकिन यहाँ पर लिली बिज़ी होने का बहाना करके उसे मना कर देती है। अब अगले दिन हम देखते हैं कि गैरी के घर पर गैरी के फादर की याद में उसके घर में एक फ़ंक्शन रखा गया था, जहाँ पर डेविड भी आया होता है, जिसके बाद वहाँ पर डेविड और गैरी बाहर टहलने रखते हैं, जहाँ पर गैरी अपने डैड के बारे में डेविड से बताने लगती है और वो बताते ही रोने लगती है, जिसके बाद डेविड गैरी को सहारा देता है, जिसके बाद वो उसे किस करके अपने गले से लगा लेता है। अब कुछ दिन बाद गैरी लिली से बताती है कि डेविड ने उसे कल किस किया था और वो दोनों एक दूसरे के साथ इंटीमेट भी हुए थे और लिली को ऐसा सुनने के बाद बहुत गुस्सा आता है, जिसके बाद लिली अपने स्टाफ के साथ बाहर जाती है और यहाँ पर वो बहुत सारी ड्रिंक करती है और वो उसमें से एक इंसान के साथ रोमांटिक टाइम स्पेंड करने लगती है, जिसके बाद लिली को डेविड की याद आने लगती है, जिसके बाद वो डेविड के पास जाती है और वो उससे कहती है कि तुमने आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों किया। तब यहाँ पर डेविड कहता है कि तुमने ही तो मुझे गैरी के पास भेजा था। तब यहाँ पर लिली कहती है कि मैंने तुम्हें उसके पास इंटीमेट होने के लिए नहीं भेजा था। अब अगले सीन में हम देखते हैं कि लिली के फादर वापस घर आ चुके हैं और इनके घर में सब कुछ अब पहले की तरह नॉर्मल हो गया है। अब एक दिन रास्ते में डेविड लिली से मिलता है और यहाँ पर वो बताता है कि वो अभी तक गैरी के साथ इंटीमेट नहीं हुआ है। तब यहाँ पर लिली कहती है कि गैरी उससे झूठ नहीं बोलेगी। तब यहाँ पर लिली डेविड से कहती है कि तुम्हें हमारे बारे में गैरी से सब कुछ सच सच बता देना चाहिए, जिसके बाद लिली वहाँ से जाने लगती है। अब अगली सुबह हम देखते हैं कि लिली गैरी से मिलने के लिए उसके घर पर गई होती है और यहाँ वो गैरी से बताती है कि डेविड कल पेरिस जा रहा है, जिसके बाद लिली अगले दिन डेविड से मिलने के लिए जाती है और उसको रोकने की काफ़ी कोशिश करती है, लेकिन यहाँ पर डेविड उसकी कोई बात नहीं सुनता और वो कहता है कि अगर तुम सच में मुझे रोकना चाहती हो तो गैरी को हमारे बारे में सब कुछ सच सच बता दो, जिस पर लिली कहती है कि वो अपनी फ्रेंड से ऐसा नहीं कह सकती, जिसकी वजह से गैरी बहुत हर्ट हो जाएगी। जिसके बाद डेविड लिली को किस करने लगता है और उसको गुड बाय बोलकर वहाँ से जाने लगता है। तब यहाँ पर हम देखते हैं कि पीछे से गैरी लिली और डेविड को एक दूसरे को किस करते हुए देख लेती है, जिसके बाद वो लिली से पूछने लगती है तो लिली यहाँ पर कैसे भी हिम्मत करके सब कुछ सच सच बताने लगती है और वो बताती है कि मैंने ही डेविड को तुम्हारी खुशी के लिए तुम्हारे पास भेजा था। तब यहाँ पर गैरी चिल्लाते हुए कहते हैं कि मेरी डैड की डेथ हो चुकी थी, जिसकी वजह से तुमने डेविड को मेरे पास भेज दिया ताकि वो मुझे तसल्ली दे सके। तब यहाँ पर लिली कहती है कि ताकि तुम बेहतर फील कर सको इसलिए मैंने डेविड को तुम्हारे हवाले कर दिया था। लेकिन इतना सब कुछ जानने के बाद भी गैरी वहाँ से रोते हुए चिल्लाते हुए चली जाती है, जिसके बाद धीरे धीरे इन दोनों में बात होना बंद हो जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिली अब अपना जॉब भी छोड़ चुकी होती है और तभी यहाँ पर गैरी आती है और यहाँ पर वो लिली को कुछ फोटोग्राफ्स देती है और वो कहती है कि ये डेविड ने तुम्हारे लिए भेजा है। जिसके बाद लिली यहाँ पर गैरी को सॉरी बोलती है और यहाँ पर गैरी भी लिली से माफ़ी मांगती है, जिसके बाद ये दोनों एक दूसरे की गले लगती है और इन दोनों के बीच का रिश्ता फिर से पहले जैसा हो जाता है और इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।